आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं pregnancy के दौरान आपको कच्ची प्याज खानी चाहिए या फिर नहीं। अगर आप भी गर्भवती हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। भारत में शायद ही कोई ऐसी रेसिपी होगी जिसमें प्याज का इस्तेमाल ना होता हो। प्याज कई पोषक तत्वों और गुणों से युक्त होता है, लेकिन इसे खाने के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। इस वजह से गर्भवती महिलाओं को अपने आहार में प्याज को शामिल करने से पहले pregnancy me pyaz khane ke fayde और nuksan जान लेने चाहिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं क्या pregnancy me pyaz khana चाहिए या फिर नहीं। तो हाँ, आप pregnancy me pyaz खा सकती हैं। इसका कसैला स्वाद pregnancy की क्रेविंग को शांत कर सकता है। हालांकि इस समय आपको किसी भी चीज़ का सेवन अधिक मात्रा में नहीं करना चाहिए और इस नाजुक समय में मॉडरेशन के साथ ही प्याज का इस्तेमाल कर सकती हैं, यानी कि कम मात्रा में या फिर एक सीमित मात्रा में आप खा सकती हैं। प्याज में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो शरीर को साफ करने का काम करते हैं। प्याज में विटामिन सी होता है जो कि गर्भवती महिला की इम्यूनिटी को बढ़ाने का काम करता है। प्याज में प्रचुर मात्रा में डाइटरी फाइबर होता है जिससे पेट साफ रहता है और गर्भवती महिला को कब्ज नहीं होता। कच्ची प्याज में ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जिससे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखने में मदद मिलती है। pregnancy me pyaz प्रीक्लेप्सिया, जेस्टेशनल हाइपरटेंशन और प्री टर्म लेबर से बचाती है। कच्चा प्याज ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित रखती है। जेस्टेशनल डायबिटीज़ के लिए यह सुपर फूड माना जाता है। अब बात कर लेते हैं pregnancy me pyaz khane ke nuksan के बारे में। गर्भावस्था के दौरान हार्मोनल बदलाव के कारण मसूड़ों में दिक्कत होने या प्लाक जमने, सूजन और ब्लीडिंग का खतरा बढ़ जाता है। प्याज में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो pregnancy में ओरल हेल्थ को ठीक रखते हैं। pregnancy में जब गला खराब हो जाता है तो एंटीबायोटिक लेना नहीं चाहिए, तो गले में इन्फेक्शन का इलाज प्याज कर सकती है। आप प्याज के रस में शहद डालकर ले सकती हैं। यदि गर्भवती महिला अधिक मात्रा में खा ले तो उसे फ़ायदे की जगह नुकसान मिल सकता है। अधिक मात्रा में प्याज खाने से सीने में जलन या कभी-कभी दस्त भी हो सकती है। कुछ गर्भवती महिलाओं को प्याज से एलर्जी होती है और अधिक मात्रा में प्याज खाने से उन्हें दिक्कत हो सकती है। कुछ महिलाओं को अधिक प्याज खाने से सांस लेने में भी दिक्कत हो सकती है। वैसे तो प्याज को pregnancy डाइट में शामिल करना अच्छा रहता है, लेकिन आप इसे कम मात्रा में ही खाएं तो बेहतर होगा। किसी भी तरह की एलर्जी दिखने पर अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। गर्भवती महिलाएं किसी भी तरह से अपने आहार में प्याज को शामिल कर सकती हैं। खाना बनाते समय सब्जी में कच्चा प्याज डालकर भी खा सकती हैं और सलाद में भी इस प्याज का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा सूप, सैंडविच और पास्ता आदि जैसे व्यंजनों में प्याज डाल सकती हैं। कोशिश करें कि प्याज अधिक मात्रा में ना खाएं। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मन में कोई सवाल हो तो कमेंट कर सकते हैं।